आप सभी दर्शकों का स्वागत है इस नए वीडियो पर, जहाँ पर हम सीखते भी हैं और पैसा भी कमाते हैं। आइए चलकर देखें Yes Bank के बारे में, और इसका एक कमबैक है जो नए मैनेजमेंट के अंडर आ रहा है, कितना स्ट्रांग है, आगे के लिए क्या हो सकता है, इसकी कस्टमर्स वापस आएंगे इसके पास कि नहीं आएंगे, और टेक्निकली चार्ट्स क्या कह रहे हैं, पूरी इंफॉर्मेशन देंगे आपको। और करंट स्टेक्स जो है डिफरेंट डिफरेंट बैंक्स का जो उन्होंने इसमें डाला था शुरू में इसको रेस्क्यू के लिए RBI के अंडर में, उसका अब क्या पोजीशन है, ये सारी बातें इस वीडियो में करेंगे। आइए चलकर शुरुआत करते हैं। सबसे पहले अगर हम आपको बताएं ब्लूमबर्ग क्विट और, uh, इकोनॉमिक टाइम्स के accordingly Yes Bank has repaid 35,000 crore rupees to RBI, और ये सही खबर भी है RBI की इंफॉर्मेशन के अकॉर्डिंगली। टोटल इनके पास में पहले जो पैसा था उसका काफी हिस्सा इन्होंने पे कर दिया है। और इस खबर के चलते हुए अगर आज आप मार्केट में देखें तो ये शेयर 5% की अपर सर्किट पर लगा रहा है दोबारा से। इसका प्राइस हो गया है पंद्रह रुपए अस्सी पैसे का एनएससी पर, और ये करीब करीब अपर सर्किट 5% के ऊपर चल रहा है अभी यहाँ पर। इसका वॉल्यूम अगर देखा जाए तो सिग्निफिकेंट वॉल्यूम है, 24 करोड़ शेयर इसके हैंड एक्सचेंज हुए हैं। तो आप समझिए कितने लेवल का वॉल्यूम हो रहा है इसका। आई थिंक आज ये volume top most volume traded stock होना चाहिए हमारे हिसाब से जब तक शाम होगी। और डिलीवरी भी देखिए, ऐसा नहीं कि सिर्फ ट्रेडिंग हो रही है, यहाँ पे 50% डिलीवरी हो रही है, तो लोग बाग इसको उठा के ले जा रहे हैं अपने घर पे, क्योंकि अभी आगे के लिए काफी अच्छा व्यू बन रहा है इसका। बताएंगे क्यों क्यों हो रहा है। और इसकी अगर 52 वीक रेंज देखी जाए तो जो लो बना था इसने फाइव रुपीज सिक्सटी फाइव पैसे का, और हाई जो था एटी सेवन रुपीज का, अभी उसके लोअर रेंज में है क्योंकि एक स्पाइक था उस दिन एटी फाइव, एटी सेवन रुपीज का, उसके बाद थोड़ा नॉर्मल सी आया, पर ये फैक्टर हम इसको मॉनिटर करते रहेंगे कंटिन्यूअसली। अब अगर हम आगे इसकी और कुछ बातें करें आपके लिए, जैसा आपको पता ही होगा जब से राणा ब्रदर्स के बीच में फाइट हुई थी और उसमें फ्रॉड का चला था और मनी साइफनिंग का इंफॉर्मेशन आई थी, तो सब लोग एटीएम के आगे और बैंक के आगे लाइन लगा के खड़े हो गए थे इस बैंक में अपना पैसा निकालने के लिए, क्योंकि पैसा सिक्योर नहीं लग रहा था। एक ट्रस्ट इश्यू होता है, अगर आप किसी बैंक में अपना पैसा दे रहे हैं और आपको लग रहा है कि बैंक वो आगे स्टेबल नहीं रहेगा, उसके प्रमोटर्स ने कुछ फ्रॉड किया हुआ है, तो सब लोग अपना पैसा सिक्योर करना चाहते हैं, क्योंकि फिर गवर्नमेंट के अगर एक बार एनसीएलटी में चला जाए तो दिक्कत होती है। तो शायद आपको ये बात पता ही हो, याद हो ये इस, इस इंसिडेंस का। पर अब क्या हो रहा है कि अब नए मैनेजमेंट के अंडर पीपल का परसेप्शन चेंज करना पड़ेगा। पहले रेस्क्यू ऑपरेशन एकदम इतना आसान नहीं होता है। आप समझिए बातों को कि अगर आपने इमेज खराब कर दी है, उसको दोबारा से रिबिल्ड करने में आपको बहुत ज्यादा टाइम लगेगा। एक बार बिल्ड हुई इमेज को खराब करने में कोई ज्यादा टाइम नहीं लगता। एक बार कोई न्यूज आई, जैसे राणा ब्रदर्स की न्यूज आई थी, फाइट हो रही थी और फिर पैसे के ऊपर और स्टेक सेल के ऊपर दिक्कत हो रही थी, तो within 1 week image was damaged. अब उस इमेज को रिबिल्ड करने के लिए मैनेजमेंट ने बहुत सारे स्टेप लिए हैं और उसको आगे फायदा होने वाला है आगे आने वाले समय में। अगर आपको याद ना हो तो हम याद दिला दें, RBI ने 50,000 करोड़ का स्पेशल लिक्विडिटी फैसिलिटी इन्फ्यूज की थी, क्योंकि जब इतना सारा फंड विड्रॉ हो रहा था तो Yes Bank के पास इतना सारा पैसा नहीं था, तो इसके लिए, आ, RBI ने एक स्पेशल अरेंजमेंट किया था स्पेशल लिक्विडिटी फंड का, जिसमें से 30,000 करोड़।
Yes Bank ने अब रिटर्न कर दिया है। तो बीस हजार करोड़ अभी बाकी है और वो उन्होंने कमिटमेंट किया है कि हम अपने ड्यू टाइम के अकॉर्डिंगली उसको भी वापस कर देंगे। तो बहुत अच्छी खबर है, क्योंकि सेंटिमेंट्स पे डिपेंड रहता है मार्केट और बैंक भी सेंटिमेंट पे डिपेंड रहता है लोगों के, वो थोड़ा सा इंप्रूव होने में भी टाइम लगेगा, पर मार्केट में ये खबर बहुत पॉजिटिव सेंटिमेंट लेके आई है Yes Bank के लिए। अब अगर हम इसकी मार्केट कैपिटलाइजेशन देखें तो मार्केट कैपिटलाइजेशन भी इसकी इंप्रूव होती जा रही है। हमें याद है अच्छे से, ये पच्चीस हजार करोड़ की कंपनी, जब हमने इसका एनालिसिस शुरू किया था अपने चैनल पर, पच्चीस हजार करोड़ की कंपनी थी, अभी बढ़कर ये करीब करीब चालीस हजार करोड़ की कंपनी हो चुकी है। तो ये देखिए, इसको कहते हैं थोड़ा सा सिग्निफिकेंट इंप्रूवमेंट मार्केट कैपिटलाइजेशन में भी। अच्छा बैंक है, पर मैनेजमेंट खराब होने की वजह से इंप्रेशन खराब हुआ, लोग पैसा निकालने लगे और इसमें सबसे ज्यादा दिक्कत यही होती है। हम आगे बताएंगे इसके बारे में, पर पहले एक बार जरा इसका पर्सनल, इसकी बैंकिंग का एक वेबसाइट पे देखते हैं। इनके प्रोडक्ट बहुत अच्छे हैं, सबसे अच्छा हमें इनको कॉर्पोरेट बैंकिंग लगता है। इसमें आप अपने एम्प्लॉय को डायरेक्ट लिंक करके यहां से पर्सनल बैंकिंग भी प्रोवाइड करा सकते हैं और जितने भी कॉर्पोरेट बैंक होंगे उसके साथ में अगर आपने पर्सनल बैंकिंग खुलवाई है अपने एम्प्लॉयज की, तो उनको स्पेशल डिस्काउंट मिलता है, उनको मिनिमम बैलेंस वेव ऑफ होता है, स्पेशल चार्जेस नहीं लगते हैं। तो ये सब बहुत अच्छी बात है, इनके साथ में बिजनेस को बेनिफिट होता है इससे ज्यादा, और Yes Bank के पास भी कस्टमर ग्रो होते हैं। और आपको पता ही है, अगर प्राइवेट सेक्टर में आप एम्प्लॉय हैं, गवर्नमेंट सेक्टर में भी एम्प्लॉय हैं, प्राइवेट सेक्टर में इनका ज्यादा है, तो उसके अगर एम्प्लॉय बेस आ रहे हैं आपके पास में तो वो कार्ड लेंगे, फिर कार्ड से स्पेंड होगा, तो इस तरह से Yes Bank का रेवेन्यू इंप्रूव होगा। और क्वालिटी तो उनकी अच्छी है ही, प्रोडक्ट अच्छे प्रोडक्ट बनाते हैं, आप ऑनलाइन ओपन कर सकते हैं, फिक्स डिपॉजिट कर सकते हैं, आप क्रेडिट कार्ड अप्लाई कर सकते हैं। तो काफी अच्छा ओवरऑल स्ट्रक्चर काफी अच्छा है बैंक का, फैसिलिटी अच्छी है, इंफ्रास्ट्रक्चर आईटी अच्छा बनाया हुआ है उन्होंने, अपना डिजिटल बैंकिंग प्रोवाइड की हुई है। तो इस सब के चलते हुए बैंक अच्छा है, पर जो ये इमेज खराब हो गई थी उसका इन्होंने अब इंप्रूव करना शुरू किया है। तो अब अगर हम जरा इसका लॉन्ग टर्म चार्ट देखें, हम जरा पहले वीकली चार्ट देखेंगे ताकि आपको समझ में आए कि इसका स्ट्रक्चर जितना खराब हो चुका था अब इतनी बुरी बात नहीं रह गई है इसमें। दो चीजों से बताएंगे। तो देखिए, अगर आप इसको लॉन्ग टर्म चार्ट पर देखें तो ये एक डाउनवर्ड फॉलिंग चैनल में फंसा हुआ है। यहां से इसने गिरना शुरू किया, तो अगर चैनल बना के दिखाते हैं देखिए तो आपको समझ में आएगा। और हमारे पास इसकी एक स्पेशल न्यूज भी है जो हम अभी आपको बताएंगे आगे, क्यों इसकी इतनी डिमांड बढ़ रही है अभी यहाँ पर, क्यों इसका व्यू बढ़ रहा है, तो वो पूरा डिटेल एनालिसिस करेंगे, इनकी अर्निंग कैसे इंप्रूव होगी वो सब आपको बताएंगे अभी चैनल के आगे, वीडियो के आगे। तो देखिए, ये एक डाउनवर्ड चैनल में था। अगर हम सिंपल सिंपल टेक्निकल टर्म में बात करें, एक चैनल बनाया फॉलिंग चैनल, और इसके बाद से इसने इस चैनल को ब्रेकआउट दिया है। यहाँ पर ये जो पोर्शन आ रहा है ये आउटपुट इसका आगे निकल के यहाँ से ब्रेकआउट देगा। दूसरी सिग्निफिकेंट बात आपको जो देखनी है, टाइम करेक्शन हो गया यहाँ पे, ये ये देखिए दस पंद्रह हफ्ते के आसपास इसने टाइम करेक्ट किया है। उसके बाद में इसने वॉल्यूम करेक्शन आना शुरू हुआ। यहाँ पे वॉल्यूम बढ़ रहे हैं और इसके बाद में ये अब ग्रीन बार बनानी शुरू कर दी है इसने। तो ये बहुत अच्छा साइन है। और जैसा हमने बताया क्यूआईपी निकली है बारह रुपए के आसपास, तो वो एक बहुत अच्छा सपोर्ट लेवल रहेगा अब इसका।
अब चलकर हम एक और पैरामीटर पे देखते हैं जो हमारे को बताएगा कि आगे का इसका क्या रुख हो सकता है, आगे स्टॉक में इन्वेस्ट करना चाहिए कि नहीं इन्वेस्ट करना चाहिए। तो देखिए प्री कोविड से पहले का जो हम इस साल का अगर चार्ट देखें तो यहाँ से 2020 प्री कोविड के बाद ही इसने एक हाई बना दिया था यहाँ पर अस्सी रुपए का। तो इसको थोड़ा सा डिफरेंट फिबोनाची निकालेंगे, पर थोड़ा सा डिफरेंट स्ट्रेटजी से फिबोनाची निकालेंगे ताकि आपको समझ में आए। रादर देन आर्च हम लोग इसका फिबोनाची रिट्रेसमेंट निकालेंगे नॉर्मल वाला। तो हमने लो पॉइंट लिया और इसके हाई पॉइंट से लेके गए, तो ये एक अच्छा स्ट्रक्चर बन रहा है इसका। यहाँ पर देखिए काफी टाइम इसने कंसोलिडेशन किया है इस रेंज में। यहाँ पर एक बार जब रेंज ब्रेकआउट डाउन हुआ तो ये ब्रेकडाउन होके नीचे आ गया, क्योंकि क्यूआईपी के बाद उसका बारह रुपए के आसपास इसका बेस बन गया था। अब बारह रुपए से इसने पंद्रह रुपए रेंज बना दी है, जो कि बहुत अच्छा रहेगा। अब जो ये चैनल इसने पहले बनाया था ये, अब वो उसका थोड़ा सा रेजिस्टेंस की तरह से काम करेगा। हम डिटेल आपको आगे बताएंगे कैसे, पर कुछ और फंडामेंटल चीजें इसकी बताते हैं जिससे आपको पता लगेगा कि आपको कंटिन्यू रहना है इस स्टॉक में कि नहीं। शायद आपको याद हो मार्च में Yes Bank के बोर्ड को सस्पेंड कर दिया गया था RBI के द्वारा और उन्होंने अपनी मैनेजमेंट के इसको रिप्लेस कर दिया था। प्रशांत कुमार जी जो कि एक वेटरन है स्टेट बैंक के, वो 39 इयर्स प्लस एसबीआई में स्पेंड किया है उन्होंने, और उस टाइम पे जब उनको इस पोजीशन के लिए ऑफर किया गया था वो वहां पे मैनेजिंग डिप्यूटी मैनेजिंग डायरेक्टर काम कर रहे थे और चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर थे। तो उनको वहां से हटाकर यहाँ पे लेके आए हैं, मैनेजिंग डायरेक्टर एंड सीईओ बनाया है Yes Bank का। और आपको पता ही होगा इनकी काफी अच्छी प्रोफाइल है, अगर आप चाहें तो इनको लिंक्डइन और सब जगह देख सकते हैं, बहुत अच्छा ट्रैक रिकॉर्ड है। और एसबीआई जैसे बैंक का चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर होना तो उनको पूरा का पूरा अपनी महारत हासिल है बैंक के कैसे कैश मैनेजमेंट करना होता है, कैसे लोगों का ट्रस्ट निकालना बढ़ा बढ़ाना होता है। अब जैसे आपको पता है जब रेस्क्यू ऑपरेशन हुआ था तो उस टाइम पे एसबीआई के करीब 48% स्टेक था, एफपीओ के बाद में वो 30% रह गया, जो कि अच्छा साइन है। अब अपनी मैनेजमेंट खुद से कंट्रोल करेगी इसको, मेजर स्टॉक कम होते जा रहे हैं। आईसीआईसीआई का करीब 8%, एचडीएफसी का हमारे हिसाब से करीब करीब 8% है और टोटली RBI के गवर्नेंस के अकॉर्डिंगली था। जो अदर बैंक थे कोटक बैंक और AXIS Bank, उन्होंने भी अपना परसेंटाइल थोड़ा थोड़ा कम करना शुरू कर दिया, पिछली रिपोर्ट हमने बनाई थी उसके हिसाब से। अब हम आपको यहाँ पे बताते हैं जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज आपको समझनी है, आगे क्या हो रहा है इस बैंक में। तो इसमें हम आपको बताते हैं कि यहाँ पर इनकी इंटरेस्ट अर्न, बैंक पैसे कैसे कमाता है, आप इस फंडामेंटल को समझिए। बैंक का पैसा कमाने का कंसेप्ट बहुत सीधा है। अगर आप एक बैंक की तरह से काम कर रहे हैं तो आप क्या करेंगे, आप कम इंटरेस्ट पे पैसा लेंगे लोगों से और फिर उसको जिनको जरूरत है उनको वो पैसा देंगे हायर इंटरेस्ट पे। तो जो बीच का इंक्रीमेंट होता है उसको कहते हैं नेट इंटरेस्ट इनकम। वो आप अपने पास रखेंगे एज अ एज अ प्रॉफिट, उसके बाद में एक्सपेंस हटाने के बाद आपका नेट प्रॉफिट हो जाएगा। तो ये नेट इंटरेस्ट इनकम एनआईआई जो होती है, ये बैंक का मेन सोर्स ऑफ इनकम होता है। तो देखिए, जब बैंक वालों ने डिपॉजिट निकालना शुरू कर दिया था तो वो कम हो जानी थी उसके बाद में, पर जिस तरह से हमारा रेस्क्यू ऑपरेशन हुआ है RBI के थ्रू, उसके हिसाब से भी इसमें ये अब इंक्रीज हो रहा है। अपने प्री लेवल पर नहीं गया है, सात हजार आठ हजार के आसपास नहीं गया है, पर धीरे धीरे इसको टाइम लगेगा। आपको ये चीज समझनी है, लोगों का ट्रस्ट बिल्ड करने में थोड़ा टाइम लगता है। गवर्नमेंट नहीं आई है, नए नए गवर्नर्स आए हैं, तो उसके हिसाब से इसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो अगर एक्सपेंडिचर देखे जाए तो उनके एक्सपेंडिचर भी कम हो गए हैं, क्योंकि वो उनको इंटरेस्ट नहीं देना पड़ रहा है अभी लोगों को कम डिपॉजिट होने की वजह से। तो अब यहाँ से ऑपरेटिंग प्रॉफिट जो इनका निकल के आ रहा है वो करीब करीब एक हजार करोड़ का है, कंपेयर टू सौ करोड़ या फिर लॉस इन दिसंबर। तो ये बहुत अच्छा टर्न अराउंड हुआ है एक ही क्वार्टर में सौ करोड़ से एक हजार करोड़ का होना। तो ये लॉन्ग टर्म के लिए बहुत अच्छा इंडिकेशन है इस बैंक के लिए। जैसा हमने बताया, टाइम करेक्शन लगेगा पीपल को परसीव करने में, बैंक को इमेज इंप्रूव करने में, वो ऐसा नहीं कि आप ओवरनाइट कर सकते हैं। तो आपको ये बात भी थोड़ा सा अपने माइंड में रखना है, ये लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा है। तो नेट प्रॉफिट जो हुआ वो चौंतीस करोड़ का हुआ है इस बार, क्योंकि उन्होंने कुछ प्रोविजंस और कंटीजेंसी रखनी पड़ती है बैंक को अपने लोन्स के अगेंस्ट में। हो सकता है लोन्स डिफॉल्ट हो जाए, एनपीए। अब एनपीए की बात करते हैं, ये एक और सिग्निफिकेंट फैक्टर है येस बैंक का अभी जो, क्योंकि उन्होंने लोन्स की जो सैंक्शनिंग की थी ग्रोथ के लिए वो ज्यादा अच्छी नहीं थी उनकी, वहां पर काफी खराब क्वालिटी के लोन्स दिए हुए थे उन्होंने, उसकी वजह से उनका एनपीए जो था वो करीब करीब सत्रह परसेंट के आसपास है अभी। पर ये भी आगे इंप्रूव होगा और ये बैंकिंग इंडस्ट्री के in line around single digit होना चाहिए, जिसमें भी जैसा हमने बताया ये एक और फैक्टर है जो आपको ध्यान रखना है, आगे धीरे धीरे इंप्रूव होगा। इसको हम बहुत क्लोजली मॉनिटर करेंगे क्वार्टर आफ्टर क्वार्टर, और जैसे जैसे इंप्रूव होगा उसी हिसाब से आपका स्टॉक भी फर्दर अप जाएगा। तो ये बहुत अच्छी खबर है इस बैंक के लिए। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन है तो प्लीज कमेंट बॉक्स में डालिएगा। हो सकता है कुछ इंफॉर्मेशन हम जल्दी जल्दी बोल, बोल रहे हैं तो आपको समझने में आ, ना क्लियर हो इतनी ज्यादा, तो प्लीज कमेंट बॉक्स में डालिए। अगर आज निफ्टी का कारोबार देखें तो निफ्टी ने कारोबार आज एक न्यूट्रल रेंज में किया हुआ है, अभी कोई ना ज्यादा अप हाई मूव है ना कोई ज्यादा लो मूव है। बैंक निफ्टी फिर भी थोड़ा सा बेटर मूवमेंट दिखा रहा है, वहां पे पॉइंट फाइव परसेंट का अप है और निफ्टी में करीब पॉइंट टू परसेंट का अप है। अभी तक हमने कोई पोजीशन नहीं ली है अपनी निफ्टी में, हम निफ्टी में इंट्राडे बहुत एक्टिवली ट्रेड करते हैं। अगर आपको इसकी सर्विस चाहिए तो हम आपको ईमेल आईडी बताएंगे आगे चलकर, आप उस पर हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। और थर्सडे को स्पेशली वीकली एक्सपायरी हम लोग ऑप्शन की ट्रेडिंग करते हैं। आइए चलकर अब हम आगे देखते हैं। यहाँ पर अगर हम देखें इसको तो अगर आप बात करें इसके वन डे चार्ट के लिए तो देखिए यहाँ से जब वो 12 का लेवल बनाया उसने तो उसने अच्छी अप मूव दिखाई, तो यहाँ पे डिमांड जोन बन गई है ग्यारह, साढ़े ग्यारह, बारह के आसपास। तो यहाँ से फिर इसने अप जर्नी दिखाई, ये लेग ए, फिर लेग बी, लेग बी बहुत जरूरी होती है आगे अप मूव करने के लिए। तो एक छोटा सा ट्रेस तीन दिन के लिए, और उसके बाद में अब इसने ऊपर जर्नी शुरू कर दी है। यहाँ पर हमारे हिसाब से आगे जर्नी कंटिन्यू रहेगी कुछ टाइम के लिए, हो सकता है थोड़ा कंसोलिडेशन करे इस रेंज में जाकर सत्रह के आसपास, सोलह सत्रह के आसपास, फिर ये ऊपर जाके आगे गैप फिल करेगा। देखिए यहाँ पर ये गैप बना हुआ है जिसको इसको फिल करना होगा करीब करीब अट्ठारह रुपए के आसपास। तो यहाँ थोड़ी सी हो सकती है, थोड़ा सप्लाई रहे अट्ठारह रुपए के आसपास। हम आपको रेंज एग्जैक्टली बताएंगे आपको क्या रेंज ध्यान रखनी है, पर ये पैरामीटर आपको देखने होते हैं कि आप कर क्या रहे हैं किस स्टॉक में और टेक्निकल चार्ट्स क्या बोल रहे हैं आपको, ताकि आप आराम से उसमें अपना काम ध्यान रख सके। तो अगर हम सुपर ट्रेंड इंडिकेटर से देखें अभी सुपर ट्रेंड का क्या व्यू बन रहा है, तो सुपर ट्रेंड से अगर देखेंगे यहां से एक अप मूव जर्नी इसने शुरू कर दी है, बाय सिग्नल जनरेट कर दिया है और बहुत अच्छा बाउंस बैक किया है। इसके पास से ही इसने आके बाउंस बैक किया है, जो कि एक हेल्दी रिट्रेसमेंट साइन होता है कि सुपर ट्रेंड का लोअर लेवल सपोर्ट करे और उसको सिग्निफिकेंटली अप मूव के लिए कंटिन्यू रखे। तो ये बहुत अच्छा साइन बन रहा है सुपर ट्रेंड के बेसिस पर। अब अगर हम एक और पैरामीटर पर इसको एनालिसिस करेंगे तो आपको दिखाई देगा कि यहाँ पे ओवर स्ट्रेस जोन में चला गया था, ओवरसोल्ड जोन में चला गया था बुलिंजर बैंड। एक बहुत अच्छा पैरामीटर है जो ना कि सिर्फ आपको ओवरबोट ओवरसोल्ड जोन बताता है, बट आपको ये भी बताता है कि कहां पे क्या होगा, आगे क्या एक्टिविटी होने वाली है। अब देखिए यहाँ पर, यहाँ पे बहुत ज्यादा कंसोलिडेशन हो गया था, बहुत पतला हो गया था बैंड ये, तो इसका मतलब कुछ ना कुछ एक्टिविटी होगी। अगर ये नीचे की तरफ जाता है तो नीचे गिरेगा, ये नीचे गिरा यहाँ से पच्चीस रुपए से, और उसके बाद में ये इतना ज्यादा एक्सपेंड हो गया था कि मोर देन सेवेंटी परसेंट हो गया, तो यहाँ से इसको रिट्रेस करना था, इसने रिट्रेस करना शुरू किया और यहाँ पर अपने मीन लेवल पर आया करीब करीब पंद्रह के आसपास। अब उसके बाद थोड़ा कंसोलिडेट कर रहा है और देखिए बैंड भी अब थोड़ा कम होने लगा है, जो कि एक बहुत अच्छा साइन है। कुछ और कंसोलिडेशन होगा थोड़े टाइम के लिए और फिर इसके बैंड से बाहर निकलेगा तो ऊपर जाने की तैयारी करेगा। बहुत अच्छा इंडिकेटर है, आप चाहे तो इंट्राडे में यूज कर सकते हैं इसको, आप चाहे तो डेली ट्रेड में यूज कर सकते हैं, पर इसको देखिए तो ये आपको हेल्प करने में अच्छा कामयाब रहेगा। दोस्तों हम अपने नए दर्शकों का स्वागत करते हैं। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और यहाँ पर आपको लेटेस्ट स्टॉक बेस्ड इंफॉर्मेशन मिलेगी जिसमें आपको एजुकेशन वीडियो मिलेंगे। हमने एक स्पेशल रिक्वेस्ट पर अपने व्यूअर्स की एक वीडियो बनाया है, seven mistakes to avoid in market. I hope you will watch it and you will avoid some of the mistakes what we have mention in your real trading. यहाँ पर आपको लेटेस्ट न्यूज बेस्ड इंफॉर्मेशन मिलेगी, स्टॉक एनालिसिस होगा और आपको कोई भी क्वेश्चन है तो प्लीज अपना कमेंट बॉक्स में डालिए। Will be more than happy to help you and assist you to answer those questions. अब अगर हम इसका पंद्रह मिनट का चार्ट देखें आज का, आज की क्या एक्टिविटी हो रही है इसमें, तो आपको समझ में आएगा कि कैसे पॉजिटिव न्यूज बन रही है स्टॉक में और कैसे बेस बन रहा है स्टॉक का। तो ये देखिए, कल की दिन में एक्टिविटी हुई, ट्रेडिंग हुई, पर शाम को आखिरी के दो घंटे में अपर सर्किट लगा। आज तो पहले एक घंटे में ही इसने अपर सर्किट लगा दिया है। तो ये पॉजिटिव न्यूज है, पॉजिटिव न्यूज का फ्लो है। हमने इसको स्ट्रांगली रिकमेंड किया था, लोअर लेवल पर भी जब नीचे गिरा था हमने भी कहा था कि इसको आप खरीदिएगा। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, यहाँ पर आपको बहुत वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन मिलती है with proper logic and suggestions. अब अगर हम बात करें यहाँ पे इसके आगे का क्या रुख हो रहा है, तो देखिए अगर हम आगे की एक्टिविटी की बात करें, इसको आपको करना क्या है यहाँ पर और इसका Target क्या रहेंगे, तो हम आपको बताते हैं। ये देखिए, जैसा हम हमेशा बोलते हैं, तीन लेवल पर आपको बाय करना है, सारी क्वांटिटी एक साथ मत बाय कीजिए। तो पहली क्वांटिटी जो हम आपको अभी बोल रहे हैं वो आप करंट मार्केट प्राइस पर बाय करेंगे। तो पंद्रह रुपए के आसपास अभी चल रहा है यहाँ पर, पंद्रह रुपए सत्तर पैसे के आसपास पहली क्वांटिटी यहाँ पे बाय कीजिएगा। Second quantity fourteen rupees fifty पैसे के आसपास बाय करेंगे। And third quantity you may get और may not get, please have some quantity left, amount left for you equal quantity at twelve rupee ninety पैसा। तो ये तीन क्वांटिटी आपको यहाँ पर बाय करना है। अब Target की बात करते हैं, आपको एक और चीज सब दिखाते हैं पहले, फिर Target की बात करेंगे। Please consult your financial advisor before investing and trading. और जैसा हमने बताया, आप रेंज ध्यान रखिएगा, इसकी लोअर रेंज जो है ट्वेल्व रुपी एटी पैसा और हायर रेंज जो है जहां पे रेजिस्टेंस फेस कर सकता है एटीन रुपी फिफ्टी पैसा है। तो अगर आप क्विक ट्रेड करते हैं, इंट्राडे ट्रेड करते हैं, तो ये लेवल अपने चार्ट पर जरूर ध्यान रखिएगा। यहाँ पर बहुत स्ट्रॉन्ग डिमांड रहेगी, यहाँ पर हो सकता है थोड़ी सप्लाई आए तो थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग बन जाता है। जैसा हमने बताया, आप अगर निफ्टी और बैंक निफ्टी की इंट्राडे ट्रेड में इंटरेस्टेड हैं तो please contact Bhavna Dhir number seven at the rate Gmail dot com. अगर टेक्निकल वर्कशॉप भी चाहिए तो उसके लिए भी, और पेड सर्विस चाहिए उसके लिए भी आप इस मेल पे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। इस पे कोई टेक्निकल क्वेश्चन मत भेजिएगा प्लीज, इस पे सिर्फ और सिर्फ पेड सर्विस और टेक्निकल वर्कशॉप के रिलेटेड ईमेल डालिएगा। दोस्तों वीडियो अच्छा लगेगा तो एक बार लाइक बटन जरूर दबाइएगा। टीम को मेहनत लगती है रिसर्च करके आपके लिए इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करने के लिए और आपको इनसाइट इन्फॉर्मेशन देने के लिए यूजफुल, जिसके थ्रू आप आके काम कर सकते हैं। अब अगर हम इसके Target की बात करें तो हम आपको दो Target बताएंगे। एक शॉर्ट टर्म का Target बताएंगे जो कि छह महीने के आसपास आपको Target मिल जाना चाहिए, और एक लॉन्ग टर्म का Target बताएंगे जो कि एक लॉन्ग टर्म का Target आपके लिए हो सकता है आपको तीन साल के लिए वेट करना पड़े। तो शॉर्ट टर्म का Target करीब पच्चीस रुपए का हम इसका बता रहे हैं। अब से छह महीने के अंदर आपको इसका प्राइस पच्चीस रुपए के अंदर मिलना चाहिए। और लॉन्ग टर्म के लिए अगर आप इसका लॉन्ग टर्म का Target देख रहे हैं तो इसका Target हमारा तीन साल के लिए साठ रुपए का है। जी हाँ, हमारे, हमारे हिसाब से इतना टाइम लगेगा इसको इमेज इंप्रूव करने में, और ये अपना फिर साठ रुपए के लेवल के आसपास ट्रेड करेगा तीन साल के अंदर। ओके दोस्तों, अगर कोई क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में डालिए। Target हमने बता दिया है तीन साल का। अपना समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मैं आशा करता हूं आप यहां पर सीख रहे हैं। कमेंट बॉक्स में डालिएगा दोस्तों कोई फीडबैक है तो, अगर हमें कोई वीडियो बनाना है या कोई फीडबैक है आपका जिसके थ्रू आपको लगता है हम चैनल को इंप्रूव कर सकते हैं, तो हम बहुत आभारी रहेंगे आपके। जय हिंद।